अमीरी आने के पहले मिलते हैं यह खास संकेत। दोस्तों, जब भी माता लक्ष्मी किसी व्यक्ति के जीवन में आगमन करने वाली होती हैं तो उसे प्रकृति द्वारा कुछ विशेष संकेत मिलते हैं। हमारे आसपास प्रतिदिन बहुत सी घटनाएँ घटित होती रहती हैं, लेकिन हम उन पर कोई ध्यान नहीं देते। धार्मिक मान्यताओं के मुताबिक इनमें से कई घटनाएँ हमें शुभ और अशुभ दोनों प्रकार का संकेत देती हैं। ऐसे में ही कुछ शुभ संकेत बताए गए हैं जो आपके जीवन में धन लाभ और खुशहाली लेकर आते हैं। यदि आपको इस वीडियो में बताए गए संकेतों में से कोई एक भी दिखाई दे तो समझ जाइएगा कि आपका बुरा वक्त जल्द ही जाने वाला है। तो चलिए जानते हैं कि वह कौन सी संकेत है जो हमें अच्छे दिन आने का संकेत देते हैं। नंबर एक, झाड़ू को माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। यदि आप किसी कार्य से बाहर जा रहे हैं और रास्ते में कोई व्यक्ति झाड़ू लगाता हुआ दिख जाए तो समझ लीजिए कि आप पर माँ लक्ष्मी जल्द ही मेहरबान होने वाली हैं और आपके घर की परेशानियाँ दूर होने वाली है, साथ ही आपको धन की प्राप्ति होगी। नंबर दो, आप कहीं जा रहे हैं और रास्ते में सोलह श्रृंगार किए हुए नई नवेली दुल्हन दिख जाए तो समझ लीजिए आपके साथ कुछ अच्छा होने वाला है। ज्योतिषी शास्त्र के अनुसार अगर कोई कुंवारी कन्या गुरुवार के दिन पीले वस्त्र पहने हुए दिख जाए तो समझ लीजिए कि आने वाले समय में आपको धन लाभ होने वाला है। नंबर तीन, यदि घर में एक ही साथ तीन छिपकलियों इकट्ठी दिखाई दें तो यह मां लक्ष्मी के जल्द घर आने का संकेत है। यह धन दौलत बढ़ाने का ही एक संकेत होता है। इसके अलावा दिवाली के दिन तुलसी के पौधे के पास छिपकलियां का दिखाई देना भी बड़ा ही शुभ होता है। लेकिन अगर तुलसी के पास बहुत ज़्यादा छिपकलियों दिखाई दें तो यह भविष्य के लिए कुछ अशुभ संकेत हो सकता है। नंबर चार, यदि किसी महिला के बाएं हाथ और पुरुष की दाहिने हाथ में अचानक खुजली शुरू हो जाती है तो इसे भी शुभ माना जाता है। इसका मतलब यह है कि आपको अचानक धन लाभ होने वाला है। नंबर पाँच, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार बिल्ली का रोना अशुभ माना जाता है, लेकिन बिल्ली के द्वारा आपके घर में बच्चे को जन्म देना शुभ संकेत कहलाता है। जिस घर में बिल्ली अपने बच्चों को जन्म देती है उस घर में माँ लक्ष्मी जल्द ही मेहरबान होती हैं और वह घर धन धान्य से भर जाता है।
नंबर छः, मान्यता है कि जिस घर में माँ लक्ष्मी आने वाली होती हैं उस घर में सदस्यों को खान पान में बदलाव आने लगता है। उन लोगों को भूख कम लगती है और कम खाना भी पर्याप्त लगने लगता है। सभी पारिवारिक सदस्यों के बीच में प्रेम बढ़ने लगता है और यह नशा और मांसाहार से भी दूरी बनाने लगते हैं। नंबर सात, जब भी आदमी का वक्त बदलने वाला होता है तो उसे सुबह अच्छे सपने आने लगते हैं, जिसमें उसे देव प्रतिमाएँ, पीपल, बरगद आदि के पेड़, जंगल, खजाने आदि दिखने लगते हैं। इस बात का संकेत है कि आपका अच्छा वक्त आ चुका है। नंबर आठ, मान्यता है कि कोई पक्षी किस्मत वाले पर ही बीट करता है। यदि अचानक कोई पक्षी आपके ऊपर बीट कर दे तो समझ जाना चाहिए आप किस्मत की धनी हैं। यदि आप कुछ जरूरी काम के लिए घर से बाहर जा रहे हैं तो और किसी व्यक्ति के हाथ में जल से भरा हुआ पात्र दिखाई दे तो यह भविष्य के लिए अच्छा संकेत होता है। नंबर नौ, धार्मिक ग्रंथों के अनुसार यदि किसी व्यक्ति के घर के द्वार पर आकर गौ माता जोर जोर से रंभाएं तो निश्चय ही घर के सुख समृद्धि और वृद्धि होगी। यह घर के स्वामी के लिए लक्ष्मी प्राप्ति का संकेत होता है। शुभ फल को बढ़ाने के लिए गाय को रोटी जरूर खिलाएँ। इसके अलावा किसी व्यक्ति को सुबह अगर मंदिर से घंटियां, शंख या भजन कीर्तन की ध्वनि सुनाई दे तो उसके लिए यह अच्छा शगुन होता है। नंबर दस, उल्लू को माता लक्ष्मी का वाहन माना जाता है। अगर आपको कभी दिन में उल्लू दिखाई दे जाए तो आपको समझना चाहिए कि जल्द ही आपके घर में धन की वर्षा होने वाली है। नंबर ग्यारह, कछुए का दिखाई देना शुभ संकेत होता है। भगवान विष्णु ने कच्छप अवतार लिया था। अगर कछुआ आपको सपने में भी दिखाई दे तो यह अच्छे भाग्य का संकेत है। इसे बंद किस्मत के दरवाजे जल्द खुल सकते हैं। नंबर बारह, रास्ते में कहीं कोई सिक्का, घोड़े का नाल या चार पत्तियों वाली घास दिखाई दे जाए तो उसे संभाल कर रखना चाहिए। यह आपकी बंद किस्मत का ताला खोल सकती है। रास्ते में घोड़े का नाल पड़ी हुई मिलना सौभाग्य की बात होती है। ऐसा बहुत कम ही किसी के साथ होता है। शनिवार के अलावा अन्य किसी दिन यदि इस तरह रास्ते में घोड़े का नाल मिले तो उसे जरूर अपने पास रखें।
अगर आप भी चाहते हैं माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आप पर बना रहे तो आपके घर में सुख समृद्धि बनी रहे तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी ज़रूर लिखें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।